देखिए, जो आपका ctet का एग्जाम होता है उसमें आती है आपकी पेडागोजी। मैं बात करूं आपके पेडागोजी की, सबसे आसान आती है। अगर आपने पेडागोजी कर ली तो समझ लो आपका ctet का एग्जाम आपका पास हो गया, क्योंकि सबसे आसान आती है आपके ctet के एग्जाम में पेडागोजी, अगर आपको इसको करने का तरीका पता चल गया। जो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं आपके पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड, अगर आपने इनको अच्छे तरीके से देख लिया, समझ लिया और क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस कर ली, आप लोग वीडियो को एंड होने के बाद क्या होगे यार, वाकई में सबसे आसान होती है पेडागोजी। ठीक है, दो चार मिनट लेट हो गया तो थोड़ा सा स्क्रीन के अंदर कुछ दिक्कत चल रही है, टेक्निकल दिक्कत, आप लोगों को थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी स्क्रीन के अंदर, बट थोड़ा मैनेज कर लेना, ठीक है, क्योंकि आज की क्लास के ऊपर आप लोग लिख लेना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आज की क्लास आपको पेपर पास कराने वाली क्लास आपको देखने को मिलने वाली है। मैंने कहा ctet के एग्जाम में आपकी आती है पेडागोजी। क्या आती है आपकी पेडागोजी? लगभग आपके आधी आती है। cdp में जाओगे आधी पेडागोजी आएगी, ईवीएस में आधी आएगी, मैथ्स में आधी आएगी, लैंग्वेज में आधी आएगी। सोशल साइंस में जाओगे वहां पर आपकी 20 नंबर आएगी, साइंस में जाओगे वहां पर आपकी लगभग आधी देखने को मिल जाती है। मोटा मोटा मान के चलिए आधे नंबर की आपकी पेडागोजी आती है। पेडागोजी आपकी कहां से कवर होती है उसके बारे में मैं आपको कई बार बता चुका हूं। पेडागोजी के लिए एक तो आपको एनसीएफ 2005 पता होना चाहिए, जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने आपको वीडियो बनाकर डाल चुका हूं, अगर आपने नहीं देखी तो उसको जाकर देख लेना। उसके अलावा आपको एनईपी 2020 की वीडियो देखी, देखनी पड़ेगी आपको, उसको नहीं देखा तो उस वीडियो को जाकर देख लेना, ठीक है। बस ये छोटी छोटी चीज आपको करनी है। उसके अलावा आपको डेली जो मैं क्लास आपको देता हूं, अपने Sachin sir की आपको क्लास देखनी है जो मैं 8 पीएम पर देखता हूं, जिसमें मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस कराता हूं, इनके क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस करनी है। और चौथा स्टेप है आपके ये पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड्स, जिनको देखते पता लग जाता है ये क्वेश्चन नेगेटिव रहेगा या पॉजिटिव रहेगा। और क्वेश्चन में जो क्वेश्चन लेंदी भी क्वेश्चन होते हैं ना, उसमें देखते पता लग जाता है यार क्वेश्चन का नेगेटिव आंसर निकलेगा, पॉजिटिव निकलेगा, और बहुत कम टाइम में बहुत जल्दी आंसर देखने को मिल जाता है। तो आज इसी की क्लास होने वाली है। बेसिकली टॉपिक नंबर 29 है, 28 टॉपिक मैं करा चुका हूं, उनको आप लोग पहले जाके देख लेना। तो आज कराते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड की आपकी क्लास। क्लास बड़ी होने वाली है, अपनी सीट बेल्ट बा-, बेल्ट बांध के रखना और देखते हैं आज आपकी क्लास के बाद आप लोग खुद अगर आपने ना कह दी कि वाकई में पेडागोजी बहुत आसान है, ठीक है, जिसके बाद आपका ctet का एग्जाम आपको बहुत ही आसान लगने वाला है। और ये देखो एक चीज आपको और बता दूं, पेडागोजी ना सिर्फ आपके ctet के एग्जाम आती है, बल्कि उसके बाद जैसे मान लीजिए आपका केवीएस का एग्जाम होता है या मान लीजिए सुपर टेट का भी एग्जाम होता है, डीएसएसबी का एग्जाम होता है, वहां पर भी आपको हेल्प करती है। या मान लीजिए आपका जैसे इंटरव्यू वगैरह भी होता है केवीएस वगैरह में, वहां पर भी आपको हेल्प करती है। पेडागोजी आपको रटनी नहीं है, पेडागोजी आपको समझनी है, कैसे करनी है, वो सब आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसलिए मैंने कहा बड़ी महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है। जो स्टूडेंट पहली बार चैनल पर आया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके एग्जाम तक ही आपकी क्लास चलने वाली है, ताकि आपको सभी क्लास मिलते रहे। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना।
उसके अलावा जब आपकी क्लास आज आपकी खत्म हो जाएगी, आप लोग जितने भी क्वेश्चन आंसर है प्रीवियस ईयर के जो मैंने अपने नोट्स के अंदर डाले हुए हैं उसमें आप लोग प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। नोट्स के अंदर आपको बाकी भी चीज मिल जाएगी, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको सारा कंटेंट मिल जाएगा, लगभग एनसीईआरटी का आपके बुक्स का मटेरियल मिल जाएगा, क्योंकि टाइम आपके पास अब इतना बचा नहीं है कि एनसीईआरटी बुक्स आप पढ़ो फिर नोट्स आपको बनाओ, ठीक है। पेपर फर्स्ट है तो थर्ड टू फिफ्थ और पेपर सेकंड है तो सिक्स टू एट। और उसके अलावा कुछ नए टॉपिक जैसे ऐड हुए थे, जैसे ईवीएस वगैरह में ऐड हुए थे तो मैंने उसके अंदर ऐड किए हुए, वो आपको मिल जाएंगे। तो ये सब आपको जो कंटेंट है वो सब आपको नोट्स के अंदर मिल जाएगा। नोट्स लेने के बाद कोई भी एक बच्चा ये ना पूछे सर प्रीवियस ईयर मैं लूं या नहीं लूं, एनसीईआरटी लूं या नहीं लूं, या कोई और बुक लूं। कोई और बुक या एक्स वाई जेड कोई चीज आपको नहीं फॉलो करनी, सिर्फ नोट्स आपको पढ़ना है और क्लास डेली अटेंड करनी है। उसके बाद अगर आपको अच्छे नंबर ना आए तो आप लोग मुझसे मिल लेना, ठीक है। ऐसी नौबत बिल्कुल नहीं आएगी। इसको आप लोग सिर्फ और सिर्फ मेरी वेबसाइट से लेना, क्योंकि मेरे नाम पर बहुत सारी फेक चीजें चल रही है। कोई सौ रुपए के, कोई पचास रुपए के, कोई फ्री चीज दे रहा है, कोई कैफे वाले मेरे नाम पर नोट्स में सेल कर रहे हैं, तो उन चीजों से आप लोग बचना, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मेरी वेबसाइट पर नोट्स मिलेंगे। तो एक दो पेज मेरे नोट्स के ले लेते हैं, बाकी अंदर पता नहीं क्या मटेरियल भरा रहता है और उनको कैफे वगैरह बहुत दे रहे हैं, तो उनसे आप लोग बचना है, ठीक है।